सुबह सुबह का वक्त था और बहुत ही टेंशन चल रही थी कि क्या ऐसा बनाया जाए जो टेस्टी भी लगे, साथ में हेल्दी भी हो। तो अपने गार्डन में मुझे पालक दिखाई दी जो कि बहुत ही अच्छी हरी भरी हो रही थी। तो सोचा क्यों ना इसी को काटा जाए और आज कुछ ऐसा नाश्ता बनाया जाए जो टेस्टी भी हो, हेल्दी भी हो और खा के एकदम विंटर में मज़ा आ जाएगा। तो आप पूरा वीडियो ज़रूर देखिए, बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाया आज का मेरा और सच में ही खाने के बाद मैं ये वीडियो डाल रही हूँ तो आपको मैं अपना टेस्ट अनुभव कराए जो वही बता रही हूँ। और साथ में ही देख लीजिए हमारे यहाँ मौसम कितना अच्छा हो रहा है, खुला खुला मौसम है ये और कितने सुंदर दिख रहे हैं पहाड़, बिल्कुल हरे भरे और नीला नीला आसमान। तो सोचा क्यों ना आप लोगों को दिखा दिया जाए इस हरियाली के साथ में। और यहाँ देखिए कितनी सारी पालक एक ही मेरे जो प्लांटर था उसमें से निकली और साथ में ही मैं ये हरी मिर्चें भी तोड़ रही हूँ। बहुत ही चटपटी वाली ये मिर्चें लग रही हैं, बहुत डार्क ग्रीन कलर है इनका। और इसकी भी मैं एक बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी जो कि विंटर में खा के ना आपको मज़ा आ जाने वाला है। तो मैं इसका कोई अचार वगैरह नहीं डालूँगी, इसकी एक ऐसी रेसिपी शेयर करूँगी जो सच में हरी मिर्च खाने वाले हैं ना उनके लिए तो ये बहुत ही अच्छी है, मज़ा आ जाएगा उन लोगों को खा के। तो बिल्कुल तैयार हैं आप लोग मेरे साथ। तो ये देखिए कितनी सारी हरी मिर्चें मैंने तोड़ ली हैं क्योंकि काफ़ी बड़ी हो गई थी और बहुत ही फ्रेश फ्रेश हैं। ये देखिए ये दूसरे वाले पेड़ से। तो चलिए चलते हैं किचन में। ये देखिए हरी हरी मेरी सब्जियाँ। तो आप लोग भी इस तरह से अपने टेरेस पे क्या सब्जियाँ ग्रो करते हैं? अगर ग्रो करते हैं तो ज़रूर बताइएगा। चलिए पालक को मैंने अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है और अब इसको कर लेते हैं हम बॉयल। तो देखिए बहुत ही अच्छी ये पालक है और अब हम अगर इस तरीके से बॉईल करते हैं ना तो कलर बहुत अच्छा रहता है। तो थोड़ा सा नमक डाल दीजिए, खुला बॉईल करिए या फिर एक ढक्कन लगा के एक सीटी लगा दीजिए। और ठंडा पानी अगर आप इसमें बाद में डाल देंगे बॉईल होने के तो बहुत ही अच्छा कलर रहता है। और ये मटर मैंने छील के पहले से रखी थी तो इसको हम हल्का सा बॉईल कर लेते हैं। बहुत ही अच्छी मीठी टेस्टी मटर है, ये पहाड़ी मटर है, बहुत अच्छी है। तो बस इसको हम बॉईल कर लेते हैं फटाफट से। और आज मैं बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाने जा रही हूँ, गेहूँ के आटे से बना ये नाश्ता आप लोगों को बहुत पसंद आने वाला है। तो सबसे पहले मैं प्याज को कट कर लेती हूँ। लंबे लंबे पीसेस में हमें प्याज को कट करना है। इसकी जो ऊपर की गांठ होती है उसके निकाल दें जिससे कि इसके लच्छे ना अलग अलग हो जाएं। तो बस इसी तरीके से हमें प्याज कट कर लेनी है। और साथ में ही एक छोटे से पैन में मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है, ये मस्टर्ड ऑयल मैं डाल रही हूँ क्योंकि इससे मैं मिर्च वाली रेसिपी बना रही हूँ तो मस्टर्ड ऑयल से ही बहुत अच्छी बनती है। इसमें मस्टर्ड सीड डाला है, आधा चम्मच छोटी और आधा चम्मच छोटी जीरा डाला है। साथ में अपनी सारी प्याज कट करी थी वो डाल देंगे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर, एक चम्मच बेसन डाला है मैंने। अब इसको अच्छे से भूनेंगे।
तो अगर आप इस तरीके से बनाएँगे ना तो ये बिल्कुल नया तरीका है, बहुत ही टेस्टी बनती है। और इसके बाद हम डाल देंगे अपनी हरी मिर्च जो काट के रखी थी और ऊपर से धनिया पाउडर डाल दिया है मैंने, थोड़ा सा जो सौंफ पाउडर होता है वो पीस के रखती हूँ, वो डाल दिया है। थोड़ा सा लाल मिर्चें डाली है तो ये कश्मीरी लाल मिर्चें हैं जो चटपटी नहीं होती, सिर्फ़ कलर देंगी, नमक डाल दिया है। आप चाहे तो अमचूर पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें दो चम्मच दही डाला है और इस तरीके से आप बना के देखिए, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी ये रेसिपी बनती है। और इसको आप बना के फ्रिज में रख सकते हैं और हफ़्ते भर तक आराम से खा सकते हैं। तो ये देखिए, क्योंकि इसमें हमने पानी वगैरह बिल्कुल भी नहीं डाला है और फ्रिज में रखेंगे तो ख़राब बिल्कुल भी नहीं होगी, क्योंकि सर्दियाँ चल रही हैं तो एक चीज़ तो हमारी बन के तैयार हो गई है। यहाँ मटर भी बॉयल हो गई है तो हल्का सा इनको पीस लेते हैं। ऐसे पीसना है कि कुछ दरदरी सी रह जाए। फिर से एक कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डाल लेंगे, हींग और जीरा डाला है साथ में ही और डाल दिए। फिर हमने अपनी मटर पिसी हुई और इसके ऊपर से सारे मसाले डाल देंगे। भुना धनिया सॉरी, धनिया पाउडर डाला है, सौंफ डाली है, जीरा पाउडर डाला है, लाल मिर्ची डाली है, हल्दी डाली है थोड़ी सी और अब बेसन डाल देंगे। डेढ़ चम्मच मैंने बेसन डाला और साथ में ही नमक। अब इसको अच्छे से भूनेंगे, इसका मॉइस्चर थोड़ा ख़त्म हो जाना चाहिए और बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगती है। और हींग तो आप इसमें ज़रूर डालें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से जो हमारी मटर है ना, ये भुन चुकी है और इस तरीके से कि खुशबू आने लगे और आपको खुद से पता लग जाएगा कि ये भुन चुकी है। यहाँ मैं पनीर को कद्दूकस कर ले रही हूँ, तो आप हाथों से भी क्रश कर सकते हैं या फिर कद्दूकस कर सकते हैं। अब एक बाउल में हम सारी चीज़ों को मिला लेंगे, जैसे जो हमने पनीर को कद्दूकस किया था वो, फिर पनीर में भी सारे मसाले डाल लेते हैं। तो लाल मिर्च डाली है, धनिया पाउडर डाला है, थोड़ा सा जीरा पाउडर डाला है, अमचूर पाउडर डाला है और बहुत सारा हरा धनिया, क्योंकि आजकल धनिया जो है वो बहुत ही आराम से बहुत सस्ता मिल जा रहा है। और ये देखिए पालक भी मैंने पीस ली है ठंडी करके और यहाँ हम आटा लगा लेते हैं। फिलिंग तो हमारी लगभग तैयार हो चुकी है, तो आटे में मैंने सारा अपना पालक डाल दिया है। कुछ मसाले ऐड करेंगे, उसमें है धनिया पाउडर, मिर्च और नमक थोड़ा सा, और अब इसको अच्छे से गूंथ लेंगे। एक सॉफ्ट डो आपको बनाना है, क्योंकि हम फिलिंग भरेंगे इसके अंदर तो सॉफ्ट होना चाहिए डो। अब इसको ढक के रख देंगे 20 मिनट के लिए रेस्ट के लिए। और ये जो मटर हमने तैयार करी थी वो भी अपने पनीर वाली फिलिंग में मिला देंगे, मिक्स कर देंगे। और ये एक बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी पराठा बन रहा है, जिस की आपको खा के ना मज़ा आ जाएगा। और एक बार इस तरीके से ज़रूर बना के देखिए।
<clears throat> तो यहाँ मेरा सारा तैयारी हो गई है और आज मैं बच्चों के लंच में ये बना रही हूँ। मतलब जब बच्चे दोपहर में लंच करेंगे उसके लिए मैंने ये बनाया है क्योंकि कुछ डिफरेंट होना चाहिए बच्चों को, ऐसा कभी-कभी लगता है। तो आज मैंने ये पराठे बनाए, बहुत ही टेस्टी बने थे। आप इसे लंच में बना सकते हैं या फिर बच्चों के टिफ़िन में रख सकते हैं, डिनर में बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनते हैं, साथ में ही बहुत हेल्दी भी होते हैं क्योंकि इसमें आपको पालक भी मिल रहा है, मटर मिल रही है, पनीर मिल रहा है और ये सब चीज़ें अगर बच्चे खा रहे हैं तो अनहेल्दी कुछ भी नहीं है इसमें। और आप इसकी रोटियाँ भी बना सकते हैं। अगर आप पराठे खाना पसंद नहीं करते तो आप इसकी रोटियाँ भी बना सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए मैंने बड़ी सी लोई लेके उसको रोल कर लेंगे हम। काफ़ी अच्छी बड़ी सी लोई लेनी है, जो हम रोटी बनाते हैं थोड़ा उससे बड़ी लें। और अब इसके अंदर हम अपनी फिलिंग रखेंगे और फिलिंग को ना ट्रायंगल शेप देंगे थोड़ा सा, जिससे कि हमारा जो पराठा बनेगा ना वो बिल्कुल एकदम खुलेगा नहीं। और इसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपकी फिलिंग बाहर निकल जाती है, पराठे खुल जाते हैं, तो आप इस तरीके से पराठे बनाइए, आपके बहुत ही अच्छे बनेंगे। ये देखिए बिल्कुल कितने अच्छे से बन गया है। और बस अब इस पर सूखा आटा छिड़केंगे अच्छे से दोनों साइड से। हल्के हाथों से इसे रोल करेंगे और पराठा बहुत ही अच्छा बन जाता है, बिल्कुल खुलता नहीं है, इसकी फिलिंग बाहर नहीं निकलती। तो आप इसी तरीके से बनाएं और जब मटर जब ठंडी हो जाए ना तभी उसके अंदर पनीर डालें, नहीं तो थोड़ा सा वो गीला गीला हो जाता है और फिर निकलना स्टार्ट हो जाता है पराठे में से। तो ये चीज़ों को आप ज़रूर ध्यान रखें। जो आप मटर की फिलिंग बना रहे हैं उसे थोड़ा सा ठंडा करें, उसके बाद ही उसमें पनीर ऐड करें, क्योंकि इससे क्या होता है जो फिलिंग होती है ना वो थोड़ी सी ड्राई ड्राई रहती है। और देखिए हमारा पराठा कितना अच्छा बना है और एकदम फूले फूले अच्छे क्रिस्पी टेस्टी पराठे बनेंगे। तो अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे कि मैं ऐसी टेस्टी टेस्टी हेल्दी रेसिपीज़ आपके लिए लाती रहूँ। और बड़ा अच्छा लगता है जब भी कोई एक भी कमेंट आ जाता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ देखिए मैंने देसी घी से सेकें, आप चाहें तो इसे बटर से सेकें, ऑयल से सेकें। और ये देखिए कितना फूला अच्छा टेस्टी सा पराठा बनके तैयार हुआ है। टेस्ट तो तब पता चलेगा जब आप इसे ट्राई करेंगे। तो सच में ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी पराठा है, एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। और इसी तरीके से देखिए मैं दूसरा पराठा रोल कर रही हूँ। तो एक बार मैं आप लोगों को फिर से दिखाना चाहती हूँ कि मैं किस तरीके से इसे बना रही हूँ। अगर आप राउंड शेप में नहीं बना पाते तो इस तरीके से आप बहुत ही अच्छे से पराठे बना पाएंगे। और जो फिलिंग है वो भी देखिए मैं खूब ढेर ढेर सारी इसमें रख रही हूँ, जिससे कि पराठे जो है ना बहुत ही टेस्टी लगेंगे। और आप खूब सारी फिलिंग इसमें भरें तो बहुत ही अच्छा लगेगा। अगर आप मटर ज़्यादा डालना चाहते हैं तो डालें, पनीर ज़्यादा डालना चाहते हैं तो डालें, वो आपकी चॉइस है। आप इसमें कौन सी चीज़ को ज़्यादा टेस्ट आपको लगता है, कौन सी चीज़ आप ज़्यादा रखना चाहते हैं, वो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। लेकिन मैंने जो रेशियो बताया उस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो ये बहुत ही अच्छे बनेंगे। और यहाँ देखिए हमारी टेस्टी सी हरी मिर्चें जो बनाई है मैंने, साथ में ही दही के साथ ये टेस्टी से पराठे। तो बिल्कुल कंप्लीट लंच है ये और बहुत ही टेस्टी, इसमें किसी भी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है। तो वीडियो पसंद आया हो तो फिर से एक बार बोलूँगी कि चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए पराठे को कट करके आपको दिखा दिया जाए कि फिलिंग कैसे स्प्रेड हुई है। तो फिलिंग जो है वो इवनली स्प्रेड हुई है और बहुत ही अच्छे ये करारे टेस्टी पराठे बनके तैयार हुए। तो इसी के साथ साथ खाएं पिए और इंजॉय करें। Okay friends, take care, bye.